हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके शेयर करूंगी बहुत ही ज़दा सिंपल और बहुत ही आसान सी नास्तेकी रेसिपी तो फ्रेंड्स इसे आप घर में रखे हुए बेसिक सामान से बना कर तयार कर सकते हैं बहुत ही जदा क्रिस्पी बनते हैं, खाने में बहुत ही जदा चटपटी और मज़िदार बनके तयार होती है, इसे बनाना भी फ्रेंड्स बहुत ही जदा असान है, आप इसे फटा फट बनाकर तयार कर सकते हैं, तो फ्रेंड्स देर नहीं करेंगे, रेसिपी बनाना इसके लिए यहां पे मैंने एक कप पोहा लिया है तो पोहा यहां पे आप किसी भी तरह का ले सकते हो मोटा या पतला मैं नॉर्मल इस तरह का पोहा लेकर इस रेसिपी को तयार करूँगी तो यहां पे एक मिक्सी का जार लिया है इस मिक्सी के जार में हम पोहे को एड कर दें दूसरी तरफ यहां पे दो कच्चे आलू लिये हैं मैंने तो इसे मैंने अच्छे से छील लिया है अब हम इसे क्या करेंगे ग्रेट कर लेंगे तो यहां पे आलू को छोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट करके हमें यूज करना है तो यहां पे आलू की क्वांटिटी मैंने बहुत अच्छे से वाश कर लूँगी ताकि जो भी इसके स्टार्ट होगा वो निकल जाएगा और इसके बाद हम इसे भी साइड में रखेंगे दूसरी तरफ गैस पे मैंने पैन रखा है थोड़ा सो ऑईल एड कर देंगे ऑईल के गरम होने पर एक चमच जीरा वन फोर्थ हींग और दो ग्रीन चिली को मैं यहां पर बारिक कट करके यूज कर रही हूं साथ ही मैं दो चमच यहां पर मैं सफेद तील एड कर दूगी बिल्कुल हलका सा हम यहां पर इसे रोस्ट कर लेंगे साथ ही मैं यहां पर एक कप के करीब यहां पर पानी एड कर दूगी तो हम हम यहाँ पर mix कर देंगे, साथ ही मैं यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक एड़ कर दूँगी, और एक चमच मैंने यहाँ पर चिली फ्लेक्स एड़ किया है, वो डाल देंगे, और यहाँ पर पानी में उबाल आने देते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, पानी में अच्छा सा उबाल आने लगा है, जैसे ही पानी में उबाल आने लगेगा, हम क्या करेंगे, जो हमने पोहे को ग्राइंड करके रखा है, वो हम इसमें एड़ कर देंगे, और इसके बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, साथ ही यहाँ पर मैं दो चम्मची करी बेसन एड़ करूँगी, बेसन से फ्रेंट्स इसका स्वाद बहुत ही ज़दा अमेजिंग आता है, आप इसमें जरूर एड़ करें, डालने के बाद हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि इसमें लम्स गुटलियां बिल्कुल भी न बने, और बिल्कुल डो जैसा हमें इसे बना कर तयार करना है, तो इसी तरह से हमें मिक्स करते जाएंगे, और इसे बिल्कुल डो जैसा हमें इसे बना लेना है तो friends इसे पकने में ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं लगता है बहुत ही कम टाइम में ये बनके तयार हो जाता है तो इस तरह से करते हुए हम यहां पे बिल्कुल डो जैसा हमें इसे बना लेना है तो यहां पे आप देख सकते हो, हमारा जो dough है, बिल्कुल बनके तयार हो गया है, पैन छोड़ने लगा है, लास्ट में यहां पे मैं धनिया पत्ती एड़ कर दूंगी, और इसके बाद इसे मिक्स कर लेंगे, तो फ्रेंड्स यह रेस्पी बहुत ही ज़़ा टेस्टी बनती ह यह बहुत ही ज़़ा अमेजिंग सा नास्ता है, आप बना कर इस ते आप स्टोर करके भी रख सकते हो, दो से चार दिन आप यह स्टोर कर सकते हैं इसे, तो यहां पे हमारा dough बनके बिल्कुल तयार हो गया है, दूसरी तरफ मैंने यहां पे एक थाली लिए और इसके पीछे वाले साइड में थाली को पलट कर और यहां पे थोड़ा सा ओयल से ग्रीस कर लूँगी, और यह जो नास्ता हमने बना कर रखा है dough उसे हम इस तरह से डाल देंगे, और इसके बाद इस तरह का हम इसे फैला देंगे, तो मैं यहां पे इस तरह से इसे फैला कर तयार तो फ्रेंड्स आप चाहो जिस भी शेप में यह नास्ता बना कर तयार कर सकते हो, मैं यहां पे ट्रेंगल का शेप दे रही हूँ, तो पहले हमें इस तरह से कर ले ना है, उसके बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे, ठंडा होने के बाद हम इसे कट कर तो फ्रेंड्स अगर आपको रेसिपी या वीडियो जरा भी अच्छी लगे तो प्लीज आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें और इस तरह से आप बनाके फ्रेंड्स इसे आप 2-4 दिन तक आप इसे फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, यह बिल्कुल भी खराब नहीं होते हैं और जब भी आपको मन हो, आप इसे फ्राइ करके इंज्वाइ कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, इस तरह का मैंने यहाँ पे बनाकर तयार कर लिया है, इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी, और उसके बाद हम इसे फ्राइ करेंगे इसे फ्राइ करने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है, और बहुत ही कम तेल में मैं इसे फ्राइ करूँगी, आप चाहो तो इसे डीप फ्राइ भी कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे सेलो फ्राइ कर रही हूँ गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम पे रखेंगे और उसके बाद इसे अलट पलट कर बिल्कुल क्रिस्प होने तक इसे फ्राई कर लेंगे इसे फ्राई होने में भी फ्रेंड्स जादा समय बिल्कुल भी नहीं लगता है फटा-फट इसमें कुछ स्पाइसेज वगरा भी एड़ कर सकते हैं और यह देखिए मैंने यहां पे सभी को फ्राई कर लिया है अब मैं इसे निकाल लूँगी तो किसी भी जाली वाले बरतन में आप इसे पहले निकाल लें तो फ्रेंड्स यह रेसेपी आप एक बार जरूर ट्राई करें बहुत ही सिंपल है इजी है घर में रखे हुए बेसिक सामान से बनके तयार हो जाता है और खाने में उतना ही जादा यह स्वादिस्ट लगता है और इस तरह से आप बना कर कभी भी आपके घर कोई भी गेस्ट हो तो फ्रेंड्स आप इस तरह से पी को एक बार जरूर ट्राई करें तो फ्रेंड्स मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ आप देख सकते हो अंदर का टेक्शर तो आप भी इसी तरह से बनाएं और इन्जुआए करें वीडियो पसंद आएं तो चैनल को लाइक शेयर और सस्क्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें फिर मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसे ही नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में ओके बाइ और टेक केर फ्रेंड्स